जश्न में तुम्हारा स्वागत है।
Hello guys, welcome back to the Discover 7। आज हम बात करेंगे कंगुवा मूवी के ट्रेलर की। तो आप सभी को पता ही है कि कंगुवा मूवी का ट्रेलर आ गया है। वैसे कंगुवा शब्द का लिटरल मीनिंग होता है the man with the power of fire, और ट्रेलर भी फायर से कम नहीं है। तो अब बात करते हैं कंगुवा मूवी के ट्रेलर की। तो Suriya and Bobby Deol starrer Kanguva film Tamil industry से आने वाली एक ऐसी फिल्म है जिसका जोनरा है एक्शन ड्रामा फैंटेसी। जहां फैंटेसी वर्ड जुड़ गया वहां मानो इन्फिनिट पॉसिबिलिटी आ गई। जैसे इस मूवी का एक पोस्टर आया था जिसमें सूर्या के दो रूप हमें दिख रहे हैं, एक मॉडर्न और एक कंगुवा का जो ट्राइबल ईरा का है। तो शायद ये एक पास्ट एंड फ्यूचर की स्टोरी लग रही है। बाकी यार अगर आपने ट्रेलर नहीं देखा है तो ट्रेलर देख लो। प्राउड होता है ऐसे मेकर्स पर कि ऐसी माइंड ब्लोइंग विजुअल्स के साथ में हमारे सामने कंटेंट ला रहे हैं जिसमें एक्शन और फैंटेसी को साथ जोड़ा गया है। वैसे जितने भी ट्रीजर ट्रेलर आए हैं उनसे स्टोरी का प्रेडिक्शन करना बहुत मुश्किल है, जो वास्तविकता में हमें मूवी देखने के बाद ही समझ आएगा। लेकिन ट्रेलर से ही इसके मेकिंग, सिनेमेटोग्राफी एंड एक्टिंग का पता चल रहा है। इसमें बहुत ब्रूटल सीन जैसे कटे हुए हाथ पैर पानी में तैरते हुए दिखाना, वो क्रोकोडाइल वाला शॉट जो कंगुवा के साथ है, किसी का फेस आग में जलते हुए दिखाना और गले में तलवार घुसा देना, और भी काफी ब्रूटल सीन देखने को मिलेंगे। इस मूवी को बनाने में लगभग 300 से साढ़े तीन सौ करोड़ डीएच का बजट लगा है, जो इसे one of the most expensive Indian film बना देता है। सूर्या इस मूवी में तेरह अलग अलग लुक्स में दिखने वाले हैं। मैंने कहा था ना, फैंटेसी वर्ड जहां आता है वहां लिमिटलेस पॉसिबिलिटीज आ जाती है, स्टोरी से साथ भी और कैरेक्टर्स के साथ भी। और सूर्या तो है ही इस फिल्म में, लेकिन मूवी की वाइब्स चार गुना बढ़ जाती है बॉबी डियोल को ऐसे रूप में देखकर जिससे रोंगटे खड़े हो जाएं। और ऊपर से इस मूवी में music given by DSP Devi Sri Prasad, जिन्होंने पुष्पा जैसी सुपरहिट मूवी का भी म्यूजिक दिया था। तो कंगुवा की पूरी टीम बहुत बढ़िया है। और आपको बता दूं, एक ही ट्रेलर में आपको तेलुगु, तमिल, कन्नड़, मलयालम और हिंदी के ट्रैक्स भी मिल जाएंगे। इस मूवी के ट्रेलर में एक मिस्टीरियस टापू की बात हो रही है जहां पर ट्राइबल वॉर वगैरह टेक प्लेस करेगा। इस मूवी के कास्ट रोल में सूर्या, दिशा पटानी, बॉबी डियोल, जगपति बाबू का अहम रोल है। दिशा पटानी को हमें किसी भी ट्रीजर और ट्रेलर में नहीं दिखाया गया है, शायद उनका रोल हमें फ्यूचर वाले सीक्वेंस में देखने को मिलेगा। इस मूवी की world wide theatres release date इसी साल 10 अक्टूबर को रखी गई है। मैं तो पूरी तरह रेडी हूं इस एक्शन फैंटेसी मूवी को देखने के लिए। क्या आप तैयार हैं या नहीं? मुझे कमेंट में जरूर बताएं। आपने ट्रेलर देखा है या नहीं? इस वीडियो में आज के लिए इतना ही। वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
जश्न में तुम्हारा स्वागत है।
धन्यवाद।